Hello guys, welcome back to my channel. तो लास्ट वीडियो हमारी थोड़ी आधी सी रह गई थी, ठीक है ठीक है, तो हमने जो लास्ट क्वेश्चन है उसको हमने यहाँ तक सॉल्व कर लिया था। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारी ये वाली टर्म्स है ये इस तरह से होती है, sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। तो हम इस फार्मूला का यूज़ करके यहाँ पे वन लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास इस तरह से बन जाएगी, sine theta cos theta into two sine theta cos theta, ये वैल्यू है ये वन बन जाएगी और साथ वाला वन भी रहेगा जो ये माइनस वन है, ठीक है, ये कैंसिल हो जाएंगे। अब हमारे पास सिर्फ two sine theta cos theta upon sine theta cos theta रहेगा, ठीक है। हमने इसको काट दिया, हमारे पास सिर्फ दो आंसर बचा, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन का जो सी है, सी की वैल्यू दो है, ठीक है। तो फोर्थ का जो सेकंड पार्ट है उसका जो आंसर है वो है टू, मतलब सी है। अब हम करेंगे इसमें क्वेश्चन नंबर फोर्थ का तीसरा पार्ट, जो हमें बोलता है, जो तीसरा पार्ट है, तीसरा पार्ट हमें बोलता है कि secant A plus tangent A, secant A plus tangent A into one minus sine A, secant A plus tangent A into one minus sine A, ये किसके इक्वल होता है हमने निकालना है। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, जो सीकेंट और टेंजेंट है उसको हम साइन और कॉस के फॉर्म में कन्वर्ट करने की ट्राई करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास आएगा जो सीकेंट होता है वो वन अपॉन कॉस होता है, ठीक है, इसमें कॉस ए आएगा, और जो टेंजेंट है वो हमारा आएगा sine A upon cos A, ठीक है, sine A upon cos A, और ये हमारे पास रहेगा इस तरह से, ठीक है। अब ये दोनों तो सेम है ना नीचे, तो इनका जो एलसीएम है वो कॉस ए ही आएगा और ऊपर वाली टर्म इस तरह से आ जाएगी, ठीक है, और दूसरी जो ब्रैकेट है वो इस तरह से आ जाएगी।
और अगर आप ऊपर वाली ब्रैकेट को ध्यान से देखो तो ये हमारे पास इस तरह से बनेगा a plus b into a minus b, ठीक है, मतलब इस तरह से a plus b into a minus b जो इक्वल होता है a square minus b square, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये हमारा इस तरह से बन जाएगा one minus sine square A upon cos A, ठीक है। हमने क्या किया, जो ऊपर वाली टर्म थी उसमें हमने ये वाला फॉर्मूला लगा दिया a plus b into a minus b is equal to a square minus b square. अब जो ये वाली टर्म है उसमें हम यहाँ पे कॉस स्क्वायर ए लिखेंगे। वो क्यों लिखेंगे कि sine square A plus cos square A is equal to one होता है। अब यहाँ से हमने कॉस स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, तो हमारे पास आएगा cos square A is equal to one minus sine square A, ठीक है। तो हमने one minus sine square A की जगह कॉस स्क्वायर ए लिख दिया यहाँ पे, तो वो आएगा cos square A upon cos A, इस कॉस से एक हमने काट दिया, हमारे पास बचा कॉस ए। तो क्वेश्चन में जो थर्ड पार्ट का फोर्थ है डी, ठीक है, तो डी है इसका आंसर जो है कॉस ए। आप आंसर पीछे बुक में भी चेक कर सकते हो, ठीक है। अब हमारे पास रहता है फोर्थ क्वेश्चन का फोर्थ पार्ट, वो हमें कहता है one plus tangent square A upon one plus cot square A, ठीक है। हमें इस तरह से एक क्वेश्चन दिया है जिसके हमें वैल्यूज फाइंड आउट करनी है कि इसका आंसर क्या हो सकता है। तो हम क्या करेंगे कि जो one plus tangent square A है उसकी वैल्यू होती है, वो होती है secant square A, secant square A, ये एक फार्मूला है, ठीक है। तो हमने डायरेक्ट इसकी वैल्यू लिख दी। उसके बाद हम क्या करेंगे कि वन प्लस जो कॉट स्क्वायर ए होता है उसकी वैल्यू होती है कोसेक स्क्वायर ए, ठीक है। तो हमने इनकी वैल्यूज़ लिख दी है। अब हम क्या करेंगे, जो ये वैल्यूज़ हमारे पास दी है इनको हम साइन और कॉस की फॉर्म में चेंज करने की ट्राई करेंगे, ठीक है। तो जो सीकेंट है, सीकेंट हमारा होता है वन अपॉन कॉस, तो ये वन अपॉन कॉस स्क्वायर है, और जो कोसिक है वो हमारा होता है वन अपॉन साइन, तो ये वन अपॉन साइन, ठीक है। ये इस तरह से हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि ये कैंसिल आउट तो हो गए नहीं, तो ये हमारा बनेगा sine square A upon cos square A, और जो हमारा साइन अपॉन कॉस होता है वो हमारा टेंजेंट होता है, तो ये हमारा हो गया टेंजेंट स्क्वायर ए, ठीक है। तो फोर्थ का जो फोर्थ है उसका आंसर भी डी है, टेंजेंट स्क्वायर ए। तो इसी के साथ हमारे जो प्रश्नावली 8.4 है उसके जो स्टार्टिंग के चार क्वेश्चन हैं वो हमने सॉल्व कर लिए हैं। अब हम जो उसके मेन एक्सरसाइज है जो question no 5 है जिसमें हमने प्रूव करना है, ठीक है, उन क्वेश्चनों को करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को स्टार्ट करने से पहले हम एक दो एग्जांपल कर लेंगे ताकि हमें समझ आ जाए कि हमें करना क्या है, ठीक है। जो बुक में जो एग्जांपल दिए हैं हम उनको सॉल्व करेंगे ताकि हम लोग अच्छे से क्वेश्चन को समझ पाएँ कि हमने करना क्या है, ठीक है। तो बुक में जो एक एग्जांपल दिया है कि इसने दिया है कि सीकेंट ए है हमारा, ठीक है, secant A into one minus sine A, और दूसरी ब्रैकेट दी है secant A plus tangent A is equal to one है, ठीक है। कि secant A into one minus sine A into secant A plus tangent A is equal to one. अब हमने क्या करना है कि वो हमारी राइट हैंड साइड है, ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोनों में से किसी एक साइड को सॉल्व करते हैं। अब वहाँ पे वन दिया है तो वन को नहीं सॉल्व कर सकते ना, तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम जो सीकेंट है उसको हम साइन और कॉस की फॉर्म में लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। क्योंकि इससे हमारा क्या होता है कि अगर हम एक ही टाइप के जो एंगल्स है उनकी फॉर्म में लाते हैं तो हमारे को मल्टीप्लाई करना और जो फॉर्मूले लगाना वो आसान हो जाता है। तो सीकेंट है, सीकेंट होता है वन अपॉन कॉस, तो ये वन अपॉन कॉस ए हो गया, ठीक है। उसके बाद अंदर हम क्या करेंगे कि ये इस तरह से ही रहेगा वन अपॉन साइन ए, इसको हम चेंज नहीं करेंगे। उसके बाद सीकेंट को हम चेंज कर देंगे वन अपॉन कॉस ए, और टेंजेंट हमारा होएगा साइन अपॉन कॉस, ठीक है। तो इस तरह से हमने सिर्फ वैल्यूज़ को ही चेंज किया है। अब हम क्या करेंगे, पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे और उसके बाद जो बाहर हमारे पास वन अपॉन कॉस है उससे हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वन अपॉन जो कॉस ए है वो बाहर वैसे ही रहेगा, हम अंदर वाले को सॉल्व करना शुरू कर देंगे। तो पहली ब्रैकेट तो ऐसे रहेगी वन माइनस साइन ए, जो दूसरी ब्रैकेट है इसमें जो हर है हमारा डिनोमिनेटर है वो सेम है, तो इसका एलसीएम भी ये आ जाएगा वन प्लस साइन ए और अपॉन में हमारे पास इस तरह से आ जाएगा पूरे के कॉस है, ठीक है। तो ये जो कॉस ए है और जो बाहर का कॉस है इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा one upon cos square A हो जाएगा, ठीक है। और जो अंदर वाली ब्रैकेट है उसमें हम फॉर्मूला लगाएंगे जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में लगाया था, A plus B into A minus B, ठीक है। तो ये हमारा है one minus sine square A, इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। तो one minus sine square A ये हमारा बराबर होता है कॉस स्क्वायर ए के, तो cos square A upon cos square A ये कट जाएगा, हमारे पास एक आंसर आ जाएगा, ठीक है, which is equal to right hand side, therefore left hand side is equal to right hand side. हमने कुछ भी नहीं किया है, जो हमारे को क्वेश्चन दिए हुए थे हमने उनको साइन और कॉस की फॉर्म में चेंज किया है, ठीक है। और उसी की हेल्प से हमने जो हम, हमारी लेफ्ट हैंड साइड है उसको राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव किया है। ये वाला क्वेश्चन बहुत आसान है, बस आपको पता होना चाहिए कि कौन सा एंगल किसके इक्वल होता है, किसके अपोजिट होता है और हम किस तरह से उसको निकालेंगे, और आपको फार्मूलाज याद होने चाहिए। आप बुक में भी देख सकते हो कि हमने कौन से जो प्रमेय है उसको यूज़ किया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो फिफ्थ क्वेश्चन है उसका फर्स्ट पार्ट है उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। वो इस तरह से है, cosec theta minus cot theta का square is equal to one minus cos theta upon one plus cos theta. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, या तो हम इनको सॉल्व करेंगे या तो हम इनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। दोनों साइड हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, हम सिर्फ एक ही साइड को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा कोसिक होता है वो हमारा वन अपॉन साइन होता है, ठीक है, और जो कॉट होता है वो कॉस अपॉन साइन होता है। तो हमने सिर्फ अभी जो क्वेश्चन हमें दिया था उसको हमने साइन और कॉस की फॉर्म में चेंज किया है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर हमारे पास आ जाएगा वन माइनस कॉस और नीचे हमारे पास आ जाएगा साइन थीटा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस पूरी टर्म को हम स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। तो स्क्वायर करने पर हमारे पास आएगा one upon sine square theta नीचे, ठीक है, और ऊपर हमारे पास आएगा one plus cos square theta minus two cos theta, A का स्क्वायर जमा बी का स्क्वायर माइनस दो ए बी, ठीक है। इस तरह से हमारे पास क्वेश्चन आ गया। अब हम क्या करेंगे, ऊपर आपको देखने से पता लग रहा है कि सारी टर्म्स हमारी कॉस में है और नीचे वाली टर्म हमारी साइन में है। तो जो साइन वाली टर्म है उसको हमने कॉस में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा फार्मूला होता है कि sine square theta plus cos square theta is equal to one, हम इस फार्मूला का यूज़ करेंगे और यहाँ से हम जो साइन स्क्वायर थीटा है इसकी वैल्यू हम one minus cos square theta put करेंगे, ठीक है। तो ऊपर हमारे पास है one plus cos square theta minus two ये, ठीक है, और नीचे हमारे पास आएगा one minus cos square theta, ठीक है। इस तरह से हमारे पास क्वेश्चन आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी ऊपर वाली टर्म है, ठीक है, उसको अगर हम ध्यान से देखें तो वो हमारा इस तरह से था वन माइनस कॉस, ठीक है, इसका स्क्वायर, ये था हमारे पास, ठीक है। और जो नीचे वाली टर्म है वो हमारी है one minus cos square theta means one plus cos theta into one minus cos theta, कि A plus B into A minus B, ठीक है। और जो ऊपर वाली टर्म है उसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारे पास। तो ऊपर वाली टर्म को हम इस तरह से लिख सकते हैं कि one minus cos theta into one minus cos theta, ये एक ही बात है, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, ये भी वही चीज़ है, हमने इसको ओपन करके लिख दिया, ठीक है, तोड़ दिया हमने इसको। और नीचे हमारे पास है one plus cos theta to one minus cos theta. अब हम क्या करेंगे, इन दो को काट देंगे, ये हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास बचेगा one minus cos theta upon one plus cos theta which is equal to right hand side, therefore left hand side is equal to right hand side. हमने इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं किया है, हमने सिर्फ जो कोसिक था उसको हमने वन अपॉन साइन किया, कॉट को हमने कॉस अपॉन साइन किया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, इनका स्क्वायर कर दिया। स्क्वायर करने के बाद हमने इसमें sine square theta plus cos square theta is equal to one उस फॉर्मूला को यूज़ किया और उसकी वैल्यूज़ को लिखा। उसके बाद हमने इस तरह से कॉमन निकाला, ठीक है। जो भी हमें इक्वेशन दी थी उसको हमने तोड़ के लिखा, ठीक है। जैसे वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, इसको हमने इस तरह से लिखा और नीचे वाली टर्म्स को हमने इस तरह से लिखा और जो हमारे पास कैंसिल आउट हो रहा था हमने उसको काट दिया और हमारे पास इस तरह से जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल आ गई है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको बस थोड़ा सा ध्यान लगाने की ज़रूरत है, आप इन क्वेश्चनों को आराम से कर सकते हो। और जो पांचवा क्वेश्चन है उसका फर्स्ट पार्ट हमने कर लिया, अब उसको सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में ये बोलता है कि कॉस ए, ठीक है, one plus sine A plus one plus sine A upon cos A is equal to two secant A. क्या हमें इस तरह से क्वेश्चन दिया है और हमने इसको सीकेंट ए के इक्वल प्रूव करना है कि ये जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल आती है या नहीं आती। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों का एलसीएम कर देंगे, ठीक है। तो जो एलसीएम है वो इस तरह से आ जाएगा कि cos A into one plus sine A, क्योंकि दोनों डिफरेंट टर्म है तो हमने इसको डायरेक्ट ही लिख दिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि जब हम इससे इसको भाग करेंगे तो हमारे पास बचेगा कॉस ए, कॉस ए को कॉस ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। एलसीएम करनी तो आपको आती है, ठीक है। और जब हम कॉस ए से इस पूरी को भाग करेंगे तो ये कैंसिल होएगा, हमारे पास बचेगा वन प्लस साइन ए, और ये भी वन प्लस साइन ए है तो उसका स्क्वायर, ठीक है। मैंने इनको डायरेक्ट ही लिख दिया, मतलब एक स्टेप हमने जल्दी कर लिया, ठीक है। हम इसको इस तरह से करेंगे, जो मैं बोल रहा हूँ कि इस तरह से होगा कॉस थीटा या कॉस ए, ठीक है। कॉस ए दिया है तो cos A into cos A plus one plus sine A into one plus sine A upon cos A one plus sine A. मैंने एक स्टेप को जल्दी कर लिया था, ठीक है, वो इस तरह से आना था, cos A into cos A plus one plus sine A into one plus sine A और upon cos A into one plus sine A. अब हम क्या करेंगे, इनको सॉल्व करेंगे। तो कॉस स्क्वायर ए तो है वैसे ही रहेगा, इस ब्रैकेट को हम ओपन करेंगे तो ये हमारे पास आएगा one plus sine square A plus two sine A upon cos A one plus sine A, ठीक है। तो कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर, ठीक है, आपको याद आ गया होगा कि sine square A plus cos square A is equal to one होता है। तो ये, ये दो टर्म है, इन दोनों को हम साथ लिख देंगे, इसकी वैल्यू वन आएगी, हमारे पास आएगा one plus one, one plus one plus two sine A upon cos A into one plus sine A. यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। हमने क्या किया, cos square A plus sine square A is equal to one होता है, हमने इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी। एक एक हमारे पास पहले दिया था, एक प्लस एक दो हो गया, ठीक है, प्लस दो साइन ए और अपॉन में cos A into one plus sine A. अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, और देखते हैं क्या आता है हमारे पास। हमारे पास आ गया two plus two sine A upon cos A one plus sine A. तो अगर हम ऊपर वाली टर्म को ध्यान से देखें तो हम दो को कॉमन ले सकते हैं, तो दो को हमने बाहर लिख दिया और हमारे पास आया वन प्लस साइन ए, ठीक है, और नीचे हमारे पास है cos A into one plus sine A. ये दोनों एक जैसी टर्म है, ये कैंसिल आउट होगी, हमारे पास बचा टू अपॉन कॉस ए। जैसा हमें पता है कि वन अपॉन कॉस ए होता है सीकेंट, ये हमारा हो जाएगा two secant A which is equal to right hand side, ठीक है। तो hence left hand side is equal to right hand side. इस क्वेश्चन में हमने कुछ भी नहीं किया है, ये वाला क्वेश्चन सबसे आसान है। इसमें आपने सिर्फ डायरेक्ट इसको, इसका एलसीएम लेना है, ठीक है। उसके बाद जो भी टर्म्स आपके पास कॉमन आ रही है उसको अपने बाहर निकालना है, ठीक है, और आपका ये वाला आंसर आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो आज फिर इतना ही करते हैं।